So hello guys, welcome back to my channel repair Gyan. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मोबाइल टच नॉट वर्किंग के बारे में। मोबाइल की टच जो होती है हमारी हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों तरीके से जो है काम करनी बंद कर जाती है। इसके सॉल्यूशन क्या हो सकते हैं, इसे हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। हार्डवेयर है तो हम उसे कहाँ से रिपेयर कर सकते हैं और अगर सॉफ्टवेयर है तो उसे हम कैसे रिपेयर कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में हम ये सीखने वाले हैं कि टच को हम एग्जैक्टली ठीक कैसे कर सकते हैं। तो जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा ना, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन आप प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियोस की आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए गाइस अब शुरू करते हैं। तो पहले बात कर लेते हैं हम लोग सॉफ्टवेयर के बारे में। देखिए सॉफ्टवेयर इशू की वजह से टच क्यों नहीं काम करती है, इसके कई सारे रीजन हो जाते हैं। जब आपके फोन में हमारा कोई सॉफ्टवेयर होने वाला हो या सॉफ्टवेयर हो चुका हो और टच प्रॉब्लम जो है आपको देखने के लिए मिल रही है आपके फ़ोन में। तो देखिए एक तो पहला रीज़न होता है हमारा कि हमारा जब डाटा जो होता है हमारे फ़ोन में, हमारा जो हम डाटा सेव करते हैं, चाहे वीडियोस हो फोटोज हो, वो जब डाटा फुल हो जाता है, जब उसकी मान लीजिए आपका चौंसठ जीबी का फ़ोन है और जब वो फुल हो गया है, या आपका एक सौ अट्ठाईस जीबी का फ़ोन है या फिर वो फुल हो गया है, तब आपके फ़ोन में स्लो फ़ोन होने की प्रॉब्लम आ जाती है। आपका जो फ़ोन है वो स्लो वर्क करने लग जाता है और कहीं ना कहीं आपकी जो टच होती है वो आपकी काम करनी बंद कर जाती है। तो इस कंडीशन में आपको क्या करना पड़ता है बिफोर फ्लैश, क्योंकि अगर ये प्रॉब्लम आती है आपके फ़ोन में, टच अच्छे से वर्क नहीं कर रही है, तो आप ये मेक श्योर रहें कि आप जो सॉफ्टवेयर जो आपका होने वाला है उससे पहले आप अपना डाटा निकाल लें। जब आप फ्लैश करते हैं तो ऑब्वियसली डाटा चला जाता है और ये कंडीशन एक बनती है कि हमारे डाटा फुल होने की वजह से हमारी टच जो है वह वो काम करनी एकदम बंद कर जाती है। तो ये समझ में आ गया आपको। दूसरा पॉइंट हमारा क्या होता है, दूसरा पॉइंट है कि हमने फ्लैश करा फोन, ठीक है, हमने फ्लैश करा फोन और आपकी जो टच है अब वर्क नहीं कर रही है। ये कैसे हो गया? क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब आपके ये प्रॉब्लम आ रही हो तो आप ऑब्वियसली क्या करेंगे, फ्लैश, राइट, कि आपके फ़ोन में अब फ्लैश होना है तभी आपकी जो टच है वो वर्किंग में आएगी। लेकिन अगर मान लीजिए आपने फ्लैश की और टच ही बिल्कुल ख़राब हो गई हो, मतलब टच जो पहले चल रही थी वो भी नहीं चल रही है, तो फिर क्या किया जाए? देखिए ऐसे कंडीशन में अगर सैमसंग के फ़ोन है ना, तो मैंने नोटिस किया है एट्टी परसेंट आपका जो पिट फाइल होती है उसको अगर आप डाल के फ्लैश करेंगे तो आपकी टच जो होती है वो आ, वर्क में आ जाती है। तो आप ये कंडीशन जो है अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि फ्लैश के बाद भी ऐसे कई बार होता है कि टच जो है वो वर्किंग नहीं रहती है। तो सॉफ्टवेयर अपडेट और emmc की प्रॉब्लम जो है हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है। तो ये होती है हमारी सॉफ्टवेयर प्रॉब्लम, ठीक है ना। एक कि आपका डाटा फुल है इसलिए हो गया, और एक ये कि आपने खुद से फ्लैश किया है फोन और फ्लैश करने के बाद ये प्रॉब्लम हो गई है। तो मैं इसके लिए सॉल्यूशन बताऊं कि अगर आपको मैंने बता दिया पिट फाइल से करेंगे, अगर नहीं होता है तो फिर आपकी emmc में फॉल्ट आने लग जाता है, आपके cpu से भी कहीं ना कहीं फॉल्ट आने लग जाता है, ठीक है। फिर वो एक हार्डवेयर की तरफ प्रॉब्लम चली जाती है। और एक मैं आपको ये बता दूं, कभी भी आपका अगर चौसठ जीबी का फोन है या आपका एक सौ अट्ठाईस है, हमेशा आप उससे नीचे रखें, क्योंकि एक बार ही प्रॉब्लम आ गई emmc की तो फिर वो आप बाहर से रिपेयर भी करा लेंगे तो वो रिपेयर नहीं होती है, कर देते हैं लेकिन फिर वो अगेन कुछ एक दो महीने चार महीने में प्रॉब्लम आ जाती है, ठीक है। ये हो गया हमारा सॉफ्टवेयर इशू। अब आ जाते हैं, बात हम कर लेते हैं हार्डवेयर इशू में। हार्डवेयर इशू में क्या है, देखिए ये हमारा टच का पत्ता है। टच और डिस्प्ले का पत्ता अब सेम सेम होता है। पहले के फोनों में ऐसा होता था कि हमारी टच भी अलग लगी है और हमारे जैसे वीवो वी थ्री में हमारी टच का पत्ता अलग होता था और क्या कहते हैं डिस्प्ले का पत्ता अलग होता था। अभी भी आते हैं ऐसे ऐसे कनेक्टर कि जिनका टच और डिस्प्ले अलग अलग है, लेकिन ज्यादातर जो देखने के लिए मिलते हैं वो है हमारे ये सेम पत्ते वाले, जिसमें एक ही में कनेक्शन हो आपकी टच का भी और आपके डिस्प्ले का भी। लेकिन यहाँ हम बात कर रहे हैं कि अगर ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो टच में प्रॉब्लम जो आ रही है उसका सोल्यूशन देख रहे हैं हम। तो इसके लिए आप ये कर सकते हैं, ठीक है। डिस्प्ले आपको ऑब्वियसली चेंज करके चेक करनी पड़ेगी कि अगर आप डिस्प्ले चेक नहीं करेंगे चेंज करके, हो सकता है आपकी डिस्प्ले में खराबी हो, तो सबसे पहले आप डिस्प्ले चेंज करके देखेंगे, अगर उससे नहीं होता है फिर आप ये जो है प्रोसेस करके देखेंगे। उसके बाद ये जो पत-, ये जो हमारा कनेक्टर होता है इसमें धूल जाने की वजह से भी हमारे फोन में टच की प्रॉब्लम आती है। तो मेक श्योर रहें कि आप इसे जो है थिनर से अच्छे से क्लीन करें, जो बोर्ड में लगा है वो भी और जो डिस्प्ले पे लगा है वो भी, क्योंकि अगर इसमें धूल लगी है तो ये प्रॉब्लम आ सकती है। सेकंड, जो इसकी जी आर वैल्यू है, जी आर वैल्यू अगर आपको देखने के लिए नहीं मिल रही है किसी सेक्शन पे, किसी पिन पे, तो भी ये आपका खराब है, और या फिर आपका खराब है या फिर आपकी जी आर वैल्यू कहीं से कनेक्शन जहां से आ रहा था वो टूट गया है। अब कनेक्शन कहां से आ रहा था वो भी बात कर लेते हैं। देखिए जो मेन चीज होती है मैं उसी के बारे में बताऊं आपको, कट टू कट बताऊं आपको, ज्यादा इसमें मत्थापाची करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक है हमारी पीएम जो इसमें सप्लाई देती है, पावर ऑब्वियसली वही देगी, ठीक है। और एक होता है हमारा जो हेड है वो है हमारा cpu, ठीक है। चार, कुछ करीबन चार के आसपास वोल्टेज वैल्यूज इस वाले इससे cpu से इस कनेक्टर पे आती हैं और कुछ दो वैल्यूज इसकी इस पे आती हैं, मतलब कि चार कनेक्शन जो है हमारा cpu जो है हमारे कनेक्टर को देता है और दो कनेक्ट दो, अ, वोल्टेज जो है हमारी पीएम देती है। तो इसमें आपका रीसेट भी आ जाता है, क्लॉक की भी लाइन आ जाती है, डाटा की भी लाइन आ जाती है, तो जब उनमें प्रॉब्लम आता है ना, तो मैं आपको बता दूं, जब भी उनसे कनेक्शन, क्योंकि मान लीजिए यहां से ये देखिए आ रहे हैं, ठीक है, अब इसमें से कनेक्शन कोई टूट गया, कोई भी यहां से एक कनेक्शन टूट गया तो, तो आपको ये प्रॉब्लम आएगी। एक होती है हमारी लाइन जो होती है ना, वो इंटरप्ट की होती है, ठीक है, ये हमारा क्लॉक, ये डाटा, ये रीसेट, ठीक है। तो जब इन लाइनों में प्रॉब्लम आने लगती है ना, तो आपको आ, देखने के लिए मिलेगा कि आपकी टच नहीं वर्क कर रही है। तो आपको ये लाइनें ढूंढनी है, सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये लाइनें ढूंढनी है। और मैं आपको बता दूं, ये सी जो हमारी पीएम है वो भी जब तक इनको वोल्टेज, देखिए आप समझिए, जब तक हमारी पीएम जो है क्लॉक और डाटा को वोल्टेज नहीं देगी तब तक वो इस टच के पत्ते पे नहीं आएंगी वोल्टेज। तो यहां से भी आपको वोल्टेज चेक करनी है कि पीएम से जो वोल्टेज है निकल रही है कि नहीं निकल रही है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं, दो रजिस्टर आपको पुलअप के लिए जो है आपके टच के पत्ते के यहाँ देखने के लिए मिलेंगे, जो आपकी पीएम से अटैच होते हैं। इनमें से कोई भी एक रजिस्टर खराब हुआ तो भी आपके टच के पत्ते में प्रॉब्लम देखने के लिए मिलती है। तो इस पे मोस्टली आपको हो सकता है 2.8 की वोल्टेज देखने के लिए मिल जाए, क्लॉक पे आपको 1.8, डाटा पे 1.8 देखने के लिए मिल सकता है आपको। रीसेट पे भी कहीं ना कहीं आपको 3 वोल्ट की सप्लाई आसपास देखने के लिए मिल जाती है। तो ये आपको सप्लाई जो है चेक करनी पड़ती है, आपको cpu के कनेक्शन जो है इससे चेक करने पड़ते हैं, क्योंकि जो टच का पत्ता है उसको जो सप्लाई देता है वो सिर्फ आपका cpu है और आपकी पावर आईसी है। अगर ये सप्लाई नहीं देंगे तो मैं आपको पहले बता दी, जो हमारी जो पीएम है वो डायरेक्ट सप्लाई नहीं देगी, इसको पहले क्लॉक और डाटा को देगी, फिर सप्लाई जो है हमारे इस पे जाएगी। समझ गए आप? तो आपको क्या करना है, सिंपल सिंपल सोल्यूशन है। अगर सॉफ्टवेयर नहीं है आपके फोन में और हार्डवेयर की प्रॉब्लम है तो आपको cpu से आने वाली वोल्टेज चेक करनी है, पीएम से आने वाली वोल्टेज चेक करनी है, ये हमारे दोनों रजिस्टर चेक करने हैं कि ये तो नहीं खराब है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको ये वोल्टेज चेक करनी है जितनी भी है, फिजिकली सारी पिनें चेक करनी है, कोई पिन तो नहीं खराब है जिन पे मान लीजिए किसी, ये मान लीजिए ये पिन टूटी हुई है, इस पे 1.8 आता था और ये पिन से नहीं आ रहा है तो आपकी टच चलनी बंद हो जाएगी, तो आपको ये पिन चेक करनी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, पीएम चेक करनी है, क्योंकि पीएम से निकलने वाले पुल अप रजिस्टर है वो इसी के पास है, तो अगर पीएम से निकलने वाली वोल्टेज में दिक्कत होगी तो आपका ये टच नहीं चलेगा। और एंड में आपका जो आता है वो है हमारा रीबॉलिंग। रिबॉलिंग किसको, हमारे cpu को। पावर आईसी को आपको नहीं छेड़ना है, ये याद रखें। अगर पावर आईसी से आपको ये वोल्टेज मिल जाती है तो आपको पावर आईसी को नहीं छेड़ना है। cpu को एंड में जाके आपने जब सब चेक कर लिया, सारी वोल्टेज देखने के लिए आपको दिख रही है, और अगर प्रॉब्लम लग रही है आपको cpu में तो cpu होगा आपका रिबोल। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, cpu को करेंगे हम हीट से चेक, अगर हम हीट देते हैं इस पे तो इसके भी कई चांसेस होते हैं। हमारे cpu को अगर हम हीट ही दे देना, अगर हम थोड़ी सी भी हीट दे देते हैं तो हमारा cpu जो है कई बारी वर्क कर जाता है। तो आपको रीबॉल नहीं करना और ये आपका एंड का ऑप्शन रहना चाहिए। आपको पहले ये सब फॉलो करते हुए आने हैं। पहले डिस्प्ले चेक करनी है, अगर डिस्प्ले ठीक है आपको लग रहा है तो इसके बाद आप सॉफ्टवेयर चेक करेंगे। सॉफ्टवेयर आपके फ़ोन में तो नहीं होना, सॉफ्टवेयर करके देखना ही पड़ेगा क्योंकि आप डायरेक्ट आप हार्डवेयर पे नहीं जा सकते हैं। टच क्या hardware solution जो होता है वो आपको टेन परसेंट देखने के लिए मिलता है और ये मिलता है नब्बे परसेंट। समझ रहे हैं आप क्या बोला मैंने कि नब्बे परसेंट ऐसा होता है कि हमारे फोन में हमेशा सॉफ्टवेयर का इशू ही आता है। ज्यादातर सिर्फ सॉफ्टवेयर की वजह से हमारी जो टच है वो चलनी बंद हो जाती है, इसलिए सॉफ्टवेयर इशू आता है। हार्डवेयर में दस परसेंट चांसेस होते हैं और अगर हार्डवेयर में प्रॉब्लम है तो ये दोनों ही लाइनें, मतलब कि ये cpu और पावर आईसी हैं जो इसको कंट्रोल करती हैं, इसको चलाती हैं टच के पत्ते को, जो हमारा डिस्प्ले का पत्ता होता है। इस पे आपने ये वोल्टेज चेक करनी है, ये दोनों रजिस्टर चेक करने हैं और उसके बाद आपको लास्ट ऑप्शन जो रहेगा वो हमारे रहेगा रिबॉलिंग का। तो ये टच के बारे में कुछ नॉलेज थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप है ना चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। लाइक आप करके नहीं जाते हैं, आप लाइक जरूर करके जाइए ताकि हम ऐसे ही टॉपिक आपके लिए लाते रहें। अगर आपको कोई वीडियो बनवानी है तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं कि आपको जो भी टॉपिक पे वीडियो बनानी होगी हम उस पर बना देंगे। मैंने इस टॉपिक पे एक पहले भी वीडियो बना रखी है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वो वीडियो अलग है, ये वीडियो अलग है, तो आप उसको भी जाके जरूर देखें और चैनल पे विजिट जरूर करें। मिलते हैं आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.